केंद्र सरकार द्वारा जम्मू कश्मीर से धारा 370 के कई प्रावधानों को हटाए जाने के बाद से ही भारत पाकिस्तान के बीच तनाव की स्थिति बनी हुई है। वहीं पाक पीएम इमरान खान और उनके कई मंत्री भारत को परमाणु युद्ध की धमकी दे रहे हैं। हालांकि भारत भी इसका पाकिस्तान को करारा जवाब दे चुका है। इधर भारत पाकिस्तान के बीच उपजे तनाव को देखते हुए अमेरिका ने एक रिपोर्ट जारी की है, जिसमें काफ़ी डराने वाले आंकड़े पेश किए गए हैं। दरअसल इस रिपोर्ट में बताया गया है कि अगर भारत और पाकिस्तान के बीच परमाणु युद्ध होता है तो इसमें 10 करोड़ से अधिक लोग मारे जाएंगे। बता दें कि ये रिपोर्ट साइंस एडवांस में प्रकाशित की गई है। रिपोर्ट में ये कहा गया है कि अगर भारत पाक के बीच परमाणु युद्ध की स्थिति निर्मित होती है तो देशों ही देशों को भारी नुकसान हो सकता है। रटगर्स यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर एलन रोबॉक और अन्य वैज्ञानिकों के अनुसार जंग में जो भी नुकसान होगा उसके बारे में तो सभी जानते हैं, लेकिन युद्ध के बाद भी लाखों लोगों की मौत होती रहेगी। वैज्ञानिकों के अनुसार दोनों देशों के बीच परमाणु युद्ध होने से धरती पर पहुंचने वाली सूर्य की किरणों की मात्रा में काफ़ी कमी आ जाएगी। ऐसे में बारिश भी कम होगी, जिसका असर धरती पर होगा और खेती बर्बाद हो जाएगी। साथ ही महासागरीय उत्पादकता में भारी गिरावट आएगी। शोधकर्ताओं की माने तो दोनों देशों के पास करीब 400 से 500 परमाणु हथियार मौजूद हैं। युद्ध के दौरान अगर इनका उपयोग किया गया तो इसका प्रभाव वैश्विक पर्यावरण के लिए विनाशकारी होगा। रिपोर्ट के अनुसार दक्षिण एशिया पर तीन तरह से परमाणु युद्ध का प्रभाव होगा। अनुमान है कि परमाणु युद्ध में होने वाले विस्फोटों से निकलने वाला धुआं 16 से 36 मिलियन टन काला कार्बन छोड़ सकता है, जिसकी तीव्रता से हफ्तों में दुनिया भर में इसका असर देखने को मिलेगा। ऐसे में जिन देशों का इस युद्ध से कोई संबंध नहीं होगा, उन्हें भी इसका गंभीर परिणाम भुगतना पड़ेगा। परमाणु विस्फोट से वायुमंडल में कार्बन भारी मात्रा में सोलर रेडिएशन को इकट्ठा कर लेगी, जिससे हवा अधिक गर्म हो जाएगी और धुआं आगे नहीं निकल पाएगा। ऐसे में पृथ्वी तक पहुंचने वाली धूप 20 से 35 फीसदी कम हो जाएगी, जिसके परिणाम स्वरूप बारिश में गिरावट आ जाएगी। परमाणु युद्ध की स्थिति से वायुमंडल में कार्बन की मात्रा बढ़ेगी, जिससे सूरज की किरण धरती तक नहीं पहुंच पाएगी और बारिश भी न के बराबर होगी, जिसके चलते गर्मी की तपिश से ज़मीन सूख जाएगी और खेती पूरी तरह से बर्बाद हो जाएगी। ऐसे में वनस्पति विकास और महासागर उत्पादकता पर गंभीर प्रभाव देखने को मिलेगा। रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि भारत पाकिस्तान के बीच बनने वाले परमाणु युद्ध के परिणाम बेहद गंभीर होंगे, जिससे उबरने में दुनिया को 10 साल से ज़्यादा का समय लगेगा। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.